Varanasi Zone के एडीजी कार्यालय में मंगलवार का दिन बेहद खास और भावुक रहा, जब सुपौल के नौ साल के कैंसर पीड़ित बच्चे ने एडीजी का चार्ज संभाला। यह कोई साधारण घटना नहीं थी, बल्कि बच्चे की अंतिम इच्छा पूरी करने का एक अनोखा और दिल को छू जाने वाला प्रयास था। आईपीएस बनने का सपना देखने वाले इस बच्चे के सपने को साकार करने के लिए Varanasi Zone के ADG Piyush Mordia ने उसे एक दिन के लिए कार्यभार सौंपा। न केवल बच्चे की आंखों में खुशी थी, बल्कि वहां मौजूद हर एक व्यक्ति की आंखें नम हो गई थी और इसके साथ खुशी भी थी। बालक का नाम प्रभात रंजन भारती है। प्रभात ब्रेन कैंसर से पीड़ित है। Varanasi Zone के ADG Piyush Mordia ने मंगलवार को बच्चे को उसके पिता रंजीत और मां संजू के साथ बुलाया। प्रभात रंजन की इच्छा पर उसे एक दिन का एडीजी बनाया गया। प्रभात ने सशस्त्र बल के साथ एडीजी का चार्ज लिया। पूरी प्रक्रिया के बीच ऑफिस में पुलिसकर्मियों और गार्ड ने उनको सलामी दी। एक दिन के एडीजी ने कार्यालय और परेड का निरीक्षण भी किया। इसके बाद पुलिस टीम की मौजूदगी में ससम्मान अपनी कुर्सी पर बैठाया। कार्यालय के सभी पुलिसकर्मी प्रभात से मिले और सलामी दी। इसके साथ ही एडीजी ने गुलदस्ता भी दिया। इसके बाद जिप्सी में बैठकर प्रभात को भ्रमण कराया गया। प्रभात यूकेजी का छात्र है। पिछले साल उसको कैंसर होने की जानकारी मिली थी। इच्छा पूरी होने के बाद छात्र बहुत ही खुश नजर आ रहा है।